सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel reaction के Superstar में। तो मैं हूं आपकी प्यारी जैस्मिन, फिर से लौट आई हूं devara का ट्रेलर पे reaction और review करने। में devara जी को एक बहुत ही भयानक सपना आता है, जिसमें वो सपने में देखते हैं कि उनका जो समुंदर है पूरा लाल हो चुका है खून के साथ। तो ये किसने किया? किसी और ने नहीं किया, ये खुद जूनियर ntr जी ने करा है। उन्होंने ऐसा सपने में देखा है। ये कितना सच होता है ये हमें मूवी में ही पता चलेगा, और ये क्यों हुआ है ये भी हमें सब मूवी में ही पता चलेगा। और इसमें एक बहुत ही प्यारा सा डायलॉग है, डर को पार करना है तो देवों की कहानी सुनो, और डर को अगर समझना है तो devara की कहानी सुनो। क्या ये हम कहानी सुनेंगे सिनेमा हॉल्स में जा? ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर को ये मूवी रिलीज होने वाली है। इसी ट्वेंटी सेवन तो कुछ ही दिन बचे हैं, पाँच छः दिन, चार पाँच, अ, नहीं ये तो आज तो बाईस तेईस हो गई है, तो दो तीन दिन ही बचे हैं। तो क्या ये मूवी, ये डर हम समझेंगे थिएटर्स में जाके? ये तो बाद में ही पता चलेगा जब इसका बजट और रेवेन्यू निकलेगा। और इसके बाद जो devara जी है समुंदर में जाते हैं, बहुत सारे मतलब मर्डर कर देते हैं, बहुत सारे लोगों को मार देते हैं। और एक, अ, जो डायलॉग एक और आता है वो है कि समुंदर में एक ही devara बहुत है, अगर दूसरा पैदा हो गया तो तुम्हारा क्या होगा भैरवा। तो इसके साथ साथ एक jhanvi Kapoor जी का भी डायलॉग आया जो मुझे थोड़ा फीका लग रहा है। I think उनका फर्स्ट डेब्यू मूवी है तेलुगु में, तो I think वो थोड़ा फीका लग रहा है, बट चल रहा, चल जाएगा काम। बाकी मूवी के हिसाब से समझ आएगा कि कितना सही है कितना नहीं है, क्योंकि छोटे से डायलॉग में मुझे लगता है समझ नहीं पा रहे हैं हम। तो ऐसे इतने खून खराबे वाली मुझे मूवीज पसंद नहीं आती, बट फिर भी थोड़ी बहुत तो मैं देख सकती हूँ। के बाद devara को उसकी माँ कह रही है, बूढ़ी माता जो मतलब पूरे बेड पे पड़ी है, उसको बोल रही है जिन लोगों को तू अपना समझ रहा है वो तुम्हारे अपने नहीं है। वो किसके बारे में बात कर रही है? I think so वो saif ali khan या फिर उनके और रिश्तेदारों के बारे में बात कर रही है, और saif ali khan के बारे में बोल रही है। मे बी वो, अ, इस मूवी में मे बी saif ali khan devara का शायद दोस्त बनता है, जो कि दिखाया गया, वो उसके शोल्डर पे हाथ रखता है और उसको बोलता है कि तुमने समुंदर में जाना है, और मे बी वो उसके अपना नहीं है, क्योंकि वो उसको अगर समुंदर में भेज देगा तो वहाँ पे बहुत सारे स्केलेटन पड़े हुए हैं, किस किन लोगों के, किन किन लोगों को मारा गया है, वो सब हमें इस मूवी में देखने को ही पता चलेगा कि वो कितना इसका दोस्त है, कितना इसका जो दुश्मन है। और बस कुछ नहीं, इसी के साथ एक लास्ट सॉन्ग आता है devara का, मे बी वो खुशी वाला सॉन्ग है, जीत के बाद वाला सॉन्ग है, I don't think so, पता नहीं कौन सा सॉन्ग है, जो भी है बहुत ही अच्छा वीएफएक्स किया गया है, और जो बीजीएम बैकग्राउंड म्यूजिक आ रहा है वो भी बहुत अच्छा आ रहा है। बाकी मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया था कि ये जो मूवी है सबका कहना है कि ये स्क्रीन्स पे आग लगाने वाली है, और इसका जो फर्स्ट मूवी का बजट है तीन सौ करोड़ का, और लोगों की एक्सपेक्टेशंस भी तीन सौ करोड़ से ज़्यादा की है कि ये जो मूवी आएगी और ये मूवी लोगों का कहना है कि कल्कि और ट्रिपल आर जैसी मूवी को टक्कर देने वाली मूवी है। उसके बाद ये खतरनाक मूवी है, इतनी खतरनाक मूवी होने वाली है कि ये पूरी स्क्रीन को आग लगा देगी। और ये भी कहा जा रहा है कि बाहुबली की तरह इसमें भी सस्पेंस छोड़ा जाएगा, जैसे कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा था, ऐसा ही इस कुछ मूवी में होने वाला है। या बाप बेटे की स्टोरी है, devara की जूनियर ntr की बाप बेटे की स्टोरी है, ये नहीं पता बाप पहले मर जाएगा या फिर बेटा बदला लेगा, ऐसा अब ये बाद में सब कुछ मूवी में ही देखने को पता चलेगा। तो बहुत ही प्यारा सा ट्रेलर इन्होंने कल फिर से लॉन्च किया है, रिलीज़ करा है। मूवी भी जल्दी रिलीज़ होने वाली है ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर को। तो आप सबको ये ट्रेलर कैसा लगा और मेरा रिएक्शन और मेरा review कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज़ वो हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करो, ताकि हमें नया नया, अ, वीडियो डालने का मोटिवेशन मिलता रहे। और आप ही बताइए कोई ऐसा क्या नो-, नया ट्रेलर आ रहा है जिस पे मैं वीडियो बनाऊं, आप ये भी कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो। बाकी हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय, धन्यवाद।